इस वीडियो में हम क्षेत्रफल की इकाइयों का रूपांतरण करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है कि 10 मीटर वर्ग बराबर होगा कितने सेंटीमीटर वर्ग के? तो हम जानते हैं कि एक मीटर जो होता है वो बराबर होता है 100 सेंटीमीटर के। तो यहाँ पर हम हर मीटर की जगह 100 मीटर रख देंगे। तो हमारा जो प्रश्न है यहाँ पर वो है 10 मीटर वर्ग, और 10 मीटर वर्ग को मैं लिख सकता हूं कि यह है 10 गुणा 1 मीटर गुणा 1 मीटर। तो यहां पर हम इन मीटर की जगह रख देते हैं 100 सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा बराबर 10 तो 10 ही रहेगा, गुणा 1 मीटर की जगह हम रखेंगे 100 सेंटीमीटर, तो यहां आ जाएगा 100 सेंटीमीटर गुणा, और ये वाले एक और मीटर की जगह हम रख देंगे 100 सेंटीमीटर, तो यहां भी आ जाएगा 100 सेंटीमीटर। तो अब यहां पर हम संख्याओं को एक साथ लिख लेते हैं और इकाइयों को एक साथ। तो ये हो जाएगा हमारे पास है 10 गुणा हमारे पास है 100 गुणा हमारे पास एक और 100 है और गुणा यहाँ पर हमारे पास है 1 सेंटीमीटर, तो यहाँ आ जाएगा 1 सेंटीमीटर गुणा यहाँ पर हमारे पास एक और सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे आ जाएगा एक और सेंटीमीटर। तो यहाँ पर ये बराबर हो जाएगा 10 गुणा 100 गुणा 100, 100 गुणा 100 होते हैं 10,000 गुणा 10 हो जाएंगे 1 लाख। तो यहाँ पर जो संख्या है वो आ जाएगी 1 लाख, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 1 लाख, और सेंटीमीटर गुणा सेंटीमीटर हो जाएगा सेंटीमीटर वर्ग। तो जो 10 मीटर वर्ग है वो हमें यहाँ बराबर मिल रहा है 1 लाख सेंटीमीटर वर्ग के। चलो एक और प्रश्न हल करते हैं। तो ये रहा हमारा अगला प्रश्न। 1000 सेंटीमीटर वर्ग बराबर होता है कितने मीटर वर्ग के? तो हमने अभी देखा कि 1 मीटर होता है 100 सेंटीमीटर, तो यहां पर जो 1 सेंटीमीटर होता है वो बराबर होता है 1/100 मीटर के। तो हमारा जो सवाल है यहां पर वो है 1000 सेंटीमीटर वर्ग। तो इसे हम जरा ऐसे लिख लेते हैं कि ये है 1000 गुणा सेंटीमीटर वर्ग को हम लिख लेते हैं 1 सेंटीमीटर गुणा 1 सेंटीमीटर, और अब यहाँ पे ये बराबर हो जाएगा, संख्या है हमारे पास 1000 गुणा सेंटीमीटर की जगह हम रख देते हैं 1/100 मीटर, तो यहाँ आ जाएगा 1/100 मीटर, और ये वाले सेंटीमीटर की जगह भी हम रख देते हैं 1/100 मीटर, तो यहाँ भी आ जाएगा 1/100 मीटर। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर जो संख्याएं हैं वो है हमारे पास, यहाँ पर है हमारे पास 1000 गुणा साथ में हमारे पास 1/100, गुणा हमारे पास फिर से है एक बटा सौ गुणा हमारे पास है यहाँ पर एक मीटर, तो यहाँ पर आ जाएगा मीटर, गुणा यहाँ पर है एक और मीटर, तो यहाँ आ जाएगा एक और मीटर। तो अगर संख्याओं को देखेंगे तो यहाँ पर अंश में हमारे पास है हज़ार गुणा एक गुणा एक यानी कि एक हज़ार, और हर में हमारे पास है सौ गुणा सौ यानी कि दस हज़ार। तो हमारा उत्तर होगा एक हज़ार बटा दस हज़ार यानी कि ये बराबर हो जाएगा एक बटा दस के, और मीटर गुणा मीटर ये हो जाएगा मीटर वर्ग। और ये हम बराबर लिख सकते हैं कि एक बटा दस बराबर होगा शून्य दशमलव एक मीटर वर्ग के। तो जो एक हज़ार सेंटीमीटर वर्ग है वो बराबर है शून्य दशमलव एक मीटर वर्ग के। चलो एक आखिरी प्रश्न हल करते हैं। तो यहाँ पर ये रहा हमारा आखिरी प्रश्न। दो किलोमीटर वर्ग बराबर होगा कितने मीटर वर्ग के? तो हम जानते हैं कि जो एक किलोमीटर होता है उसमें होते हैं एक हज़ार मीटर, तो एक किलोमीटर बराबर होता है एक हज़ार मीटर के। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ किलोमीटर है वहाँ पर हम एक हज़ार मीटर रख देंगे। तो हमारा सवाल है यहाँ पर दो किलोमीटर वर्ग कितना होता है? तो ये बराबर होगा, यहाँ पर इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि ये दो गुणा यहाँ पर है ये एक किलोमीटर गुणा यहाँ पर है हमारे पास एक और किलोमीटर, और अब यहाँ पर दो तो वैसे ही रहेगा तो दो हम वैसे ही रख देते हैं, गुणा किलोमीटर की जगह हम रखते हैं हज़ार मीटर, तो यहाँ आ जाएगा एक हज़ार मीटर गुणा, और इस किलोमीटर की जगह भी हम रख देंगे एक हज़ार मीटर। अब यहाँ पर संख्याओं को हम अलग रख लेते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास संख्याएं हैं दो गुणा यहाँ पर है हमारे पास एक हज़ार गुणा यहाँ पर है हमारे पास एक और एक हज़ार, तो यहाँ आ जाएगा एक और एक हज़ार गुणा हमारे पास है मीटर और गुणा हमारे पास है एक और मीटर। तो संख्या में हमारे पास हमें मिल रहा है दो गुणा हज़ार गुणा हज़ार। अब हज़ार गुणा हज़ार हो जाएंगे दस लाख, गुणा दो हो जाएंगे बीस लाख, तो ये है बीस लाख और हमारे पास है मीटर गुणा मीटर यानी कि ये हो जाएगा मीटर वर्ग। तो यानी कि दो किलोमीटर वर्ग बराबर है बीस लाख मीटर वर्ग के।